कैसे प्रयोग करना है तो उसके बारे में हम एक एक करके जानेंगे। देखिए, anti bacterial activity, anti cancerous, antioxidant, anti allergic, anti viral, anti obesity, इन सब के लिए मैं सजेस्ट करता हूं कि अगर आप एक गिलास रोज सुबह को नींबू पानी और शहद मिला के अगर लेते हैं, एक लेमन अगर आप पर डे कंज्यूम करते हैं तो वो आपको प्रिवेंटिव एक्शन रहेगा अगेंस्ट ये सारी, मतलब ये सारी एक्टिविटी आपके बॉडी के अंदर काम करेगी अगर आप इसका एक गिलास कंजम्पशन डेली करते हैं तो। उन लोगों को जिनको वॉमिटिंग का प्रॉब्लम आता है, बॉडी के अंदर अगर इंसुलिन का लेवल कम करना है तो एक लेमन का रस निकाल लें और ये जो टीस्पून है ये तीन टीस्पून डायरेक्ट आप ले लें और उसके बाद में आप चाहें तो दो से पानी पी लें। इसका अगर कंजम्पशन करेंगे तो इससे आपका इंसुलिन लेवल और लिप्टिन का जो लेवल है हार्मोन्स का वो ब्लड के अंदर कम होगा, जिससे कि आपको Obesity यानी वेट रिडक्शन के लिए हेल्पफुल रहेगा। तो वेट रिडक्शन के लिए चाहें तो लेमन हनी वाटर लें, चाहे तो डायरेक्ट लेमन जूस आप अगर कंज्यूम करते हैं तो ये हेल्पफुल रहेगा। साथ ही साथ अगर आप इसका आ, जो भूख नहीं लग रही है जिनको, उनको अगर प्रयोग करना है तो कैसे करना है, इसका लेमन का सबसे अच्छा प्रयोग है कि जब आप लेमन जूस दूध में डालते हैं, मतलब गाय के दूध में आप लेमन जूस ऐड करेंगे, जैसे हम फटे दूध का पानी बनाते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये फटे दूध का पानी हम लोगों ने प्रयोग किया है। ये एक ऐसी औषधि है जो कि आपके लिवर को एकदम बूस्ट करती है। आपको अगर लिवर सिरोसिस का प्रॉब्लम है, फैटी लिवर का प्रॉब्लम है, तो ये आपकी लिवर को रिजुनिवेट करेगा, रिपेयर करेगा और स्ट्रेंथन करेगा ताकि मेटाबॉलिज्म आपका अच्छा हो सके। इसके साथ में अगर हम ब्रेन के लिए देखें तो ब्रेन एक्टिविटी अच्छी करेगा, मेमोराइजिंग पावर अच्छा होगा। इसका कंजम्पशन आपको एक कप के बराबर डेली शाम को करना है। अगर वो करते हैं तो इससे आपकी भूख भी बढ़ेगी, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स भी दूर होंगे और आपकी हड्डियां मजबूत भी होंगी। तो फटे दूध का पानी औषधीय आहार है, इसको अपने डाइट प्लान में आप शाम को चाय की जगह पे चार बजे फटे दूध का पानी अगर आप लेते हैं तो ये बहुत ही उपयोगी है। उन लोगों को जिनको बाल झड़ने की प्रॉब्लम है, इससे आप बाल धो भी सकते हैं। अगर आप बाल धोएंगे तो इससे क्या होगा, जो आपके हेयर रूट्स हैं वो मजबूत होंगे और जब आपके हेयर रूट्स स्ट्रांग होंगे तो आपका हेयर ग्रोथ अच्छा होगा और आपके जो हेयर लॉस हो रहे हैं वो नहीं होंगे। वाइट हेयर्स का प्रॉब्लम भी आपका इससे धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फटे दूध का पानी वैसे भी आप अगर सर्दी खांसी जुकाम है उसमें अगर इस्तेमाल करते हैं तो वो काफ़ी उपयोगी है। उस दौरान आप अगर इसका कंजम्पशन नियमित रूप से करेंगे तो सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा। जो लोग कहते हैं कि हमको लेमन लेने से जो है सर्दी खांसी हो जाती है, तो वो उसका प्रयोग फटे दूध के पानी के तरीके से करेंगे तो उसमें आपको सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा। बुखार के लिए ये औषधीय आहार है। सबसे इंपॉर्टेंट है फीवर। अगर आपके बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी ज़्यादा है और आपके बॉडी के अंदर आ, से हीट जो है वो लॉस नहीं हो पा रहा है, तो ऐसी कंडीशन में मैं कहूँगा कि अगर फटे दूध का पानी सुबह और शाम दो बार प्रयोग करेंगे तो इससे आपका बुखार पूरी तरह से ठीक होगा, आपको बुखार में बहुत आराम होगा और इसमें मेडिसिन लेने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्टली इसका कंजम्पशन सुबह और शाम को दो बार करें, रात को सोने से पहले भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। केवल दो ही बार प्रयोग करना है। इससे आपके बदन में जितना भी गर्मी है, जितना दर्द है, वो आपका दूर होगा। तो जब आपके बदन से गर्मी और दर्द जब दूर हो रहा है तो ऐसे में मैं समझता हूं कि आपके शरीर का बुखार टूटेगा और आपको काफ़ी आराम होगा। हम लोग इसका प्रयोग करते हैं बुखार को कम करने के लिए, तो ये इसीलिए बेनिफिशियल है क्योंकि इसके अंदर हम लोगों ने लेमन डाला है। बहुत लोग हैं कहते हैं लेमन का तो अचार भी बनता है, अचार बनता है ना, पर अचार खाना वो एक प्रिजर्वेटिव Food में आएगा। उसको प्रिजर्व करके अगर आप रखते हैं तो ही आप अचार बना के और उसको कंज्यूम करते हैं, तो वो नुकसानदायक भी है। वो आपको टेस्ट ज़रूर देगा पर नुकसानदायक है, उससे आपको पित्त का प्रॉब्लम हो सकता है। पर अगर लेमन कंजम्पशन करेंगे तो इससे आपको पित्त का प्रॉब्लम नहीं होगा। और आप अगर इसके अंदर थोड़ा सा जिंजर ऐड करते हैं, अदरक नींबू पानी शहद बनाते हैं, तो ये आपके गठिया रोग में भी बहुत लाभदायक है। वो लोग जो कहते हैं हड्डियों में दर्द होता है लेमन लेने से, तो लेमन की मात्रा आप रखें आधा लेमन और उसमें आप एक टुकड़ा अदरक का कूट के आप डाल दें। किसमें कैसे बनाना, कैसे अदरक नींबू पानी शहद, सबसे पहले एक गिलास पानी लेना है, उसको आपको अच्छे से बॉईल करना है, उसके अंदर अदरक कूट के आप डाल दीजिए, बॉईल होने दीजिए अच्छे से। जब वो बॉईल हो जाए पानी को आप उतार दीजिए, छान के एक गिलास पानी आप वो जो अदरक वाला है उसको रखिए, थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, आधा लेमन निचोड़ के रख दीजिए और एक चम्मच जो है आप शहद उसमें ऐड करिए। इससे आपकी हड्डियां भी मजबूत होंगी और हड्डियों में जो दर्द होता है वो दर्द नहीं होगा। तो कहने का मतलब है कि ये औषधि औषधीय आहार अगर आप ग्रहण करेंगे तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ध्यान रखिए कि अगर आप किचन मेडिसिन का प्रयोग करते हैं तो आपको फार्मेसी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और किचन मेडिसिन, किचन के अंदर ऐसी सारी मेडिसिन हैं जो आपकी बीमारियों को ठीक कर सकता है। जी हाँ, अब बात करते हैं जिनको स्किन का प्रॉब्लम है और हेयर्स का प्रॉब्लम है। आप चाहें तो जैसे ये लेमन जूस है, इसमें आप क्या करें, ये प्योर लेमन जूस है, इस लेमन जूस के अंदर आपको चार फिंगर्स आप डिप कर दीजिए और इसको हेयर रूट्स पे आप लगाइए। रोज़ सुबह के टाइम पे आप लगाइए नहाने से पहले, और उसके बाद में नहाने चले जाइए। 40-45 मिनट्स तक आप इसको प्लेस करके रखेंगे तो ये आपके स्कैल्प से एब्जॉर्ब होगा और आपके हेयर रूट्स को मजबूत करेगा। ये प्रक्रिया करने से आपको कभी भी हेयर लॉस का प्रॉब्लम नहीं होगा, आपके हेयर्स मजबूत रहेंगे। दूसरा, जब स्किन की बात करते हैं तो स्किन की बात के लिए मैं ये करता हूं, देखो जूस तो काम आ गया हेयर्स के लिए, अब बचा है इसका छिलका। तो छिलके का क्या करना है, तो इसका मैं छिलके का आपको अचार बनाने के लिए नहीं कहूँगा, आप इस छिलके को आप मसाजिंग इफेक्ट कर सकते हैं, इससे आपका स्किन ग्लो होगा। तो अगर आप फेस पर इसका मसाज करते हैं, जूस निकालने के बाद हेयर्स पे अप्लाई कर लें और फेस पे इसका मसाज कर लें तो आपके फेस पे शाइनिंग भी अच्छी होगी। पर ध्यान रखें, जिनको कट्स लगे हुए हैं, ब्लीडिंग हो रहा है, तो उस जगह पे आप इसका प्रयोग ना करें आप, क्योंकि उस टाइम पे वो बहुत जलेगा। और उन लोगों को भी जिनको पिंपल्स हैं, तो ध्यान रखें कि पिंपल्स के दौरान आप जब इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो ऐसे में आपको क्या करना है, लेमन जूस को कैसे यूज करना है पिंपल्स के दौरान, वो आपको मैं बता देता हूं। मुल्तानी मिट्टी ले लीजिए, मुल्तानी मिट्टी को आप प्लेस करके रखिए, पानी के अंदर सोक करके रखिए। सुबह के टाइम पे अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको काफ़ी फर्क पड़ेगा। और मैं समझता हूं कि अगर मुल्तानी मिट्टी के अंदर आप थोड़े से, मतलब आधा लेमन निचोड़ के आप डाल दीजिए, आधा लेमन आप अगर निचोड़ के डाल देते हैं तो मुल्तानी मिट्टी का इफेक्ट और डबल हो जाएगा। और उसके बाद में आप फेस पैक पे लगाइए तो आपके पिंपल्स में जलन नहीं होगी, आपके पिंपल्स जो हैं वो ठीक होंगे। मतलब स्किन को नरिश करना है और पिंपल्स को दूर करने के लिए भी ये सबसे उपयोगी है। देखिए, इस्तेमाल करके देखिए, जब तक आप इस्तेमाल नहीं करके देखेंगे तब तक आपको इसके बेनिफिट्स पता नहीं चलेंगे। तो मैं समझता हूं कि जब तक सेल्फ एक्सपीरियंस आप इसको नहीं करते हैं तब तक इसके बेनिफिट, हमने तो ऐसे ही किया है, हमने जो एक्सपीरियंस किया है हम वही आपको बताते हैं कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। बोन्स को मजबूत करने के लिए मैंने आपको बताया, इसका कंजम्पशन फटे दूध के माध्यम से आप अगर करते हैं तो वो काफ़ी लाभदायक रहेगा। मेमोरी को स्ट्रेंथन करने के लिए आप डेली सुबह को एक गिलास लेमन हनी वाटर अगर कंजम्पशन करते हैं तो ये काफ़ी उपयोगी है। मतलब आपको मैंने ये जो सजेस्ट किया है इसका प्रयोग करके देखिए। मैं समझता हूँ मैक्सिमम चीज़ें मैंने कवर करी हैं। जी हाँ, एक लेमन से हम औषधियाँ जो बना सकते हैं वो ये सारी हैं। ये है लेमन हनी वाटर, ये है प्योर लेमन जूस और ये है फटे दूध का पानी। यस, और ये है साबुत लेमन और ये है लेमन के छिलके। तो इनका प्रयोग अगर आप करते हैं तो ये आपके किचन में एक चमत्कारी औषधि है जो आप नियमित रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं।